एक बहुत आकवर टीनेजर था जिसके एक भी गल्फरेंट बनने रही थी बाद में उसके थोड़े थोड़े टाइम के लिए दो गल्फरेंट बनती है पर दोनों ने उसके साथ ब्रेक अप कर लिया कुछ ऐसे इवेंट हो है जिस वज़े से एक साथ दोनों गल्फरेंट उस ब्यूटिफुल और पॉपिलियर थी हर कोई लड़का उसे अप्रोच करना चाहता था एक राद एक पार्टिय में हमारा में करेटर जिसका नाव में अंड्रे उसे मन में मन में अप्रोच करने का ट्राय कर रहा था फ्रेंट ने पासा करों से कहा कि तुम्हें जाकर उसे ड उसका कर रमोना भी उसके साथ डांस कहने लगती है इसे मूमेंट पर इसे टॉसे टॉल्ये आके उसने टॉलेट देखा तो ये बहुत ज़्यादा खंदा था वह बाहर निकलता है पर उसके पीच्छे बीच रमोना भी आकि अगर रमोना ने उस तरीका का टॉलेट देखा तो शायद उसे लगेगा कि एंड्रे ने किया था इस वज़े से उसे मना करता है फर बाद में कोई अलग अंदर गुज़ गया और वो एंड्रे पर ही ब्लेम करता है सारे स्कूल उसका बहुत मज़ाग उडाती है रमोना के साथ उसकी फर्स डेट ही बहुत ही ज़ादा लगता उन्हें लगता था कि एंड्रे का किसी भी लड़की के साथ कोई भी एक्स्प्रियंस है एक टास्क रमोना डिसाइड करती है कि आज रात वो अंड्रे के साथ होगी यंद्रे के फ्रेंड्स ने भी उसे अप्रोच करने के लिए मोटिवीट किया उसके पास जाकर डा की लड़कों की तरह नहीं हो मैं तुमसे प्यार करता हो और एक रिलेशनशिप जाता हो इस से पहले मैं तुम्हारे साथ कुछ भी करने नहीं वाला हर को रमोना को जाता था पर एंड्रें से इस तरीके का कोई भी चांस मिले तो इसका फाइदा तुम्हें उठाना चाहिए लाइफ में एकी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दूसरा फ्रेंड जिसका नाम था सिल्व उसने कहा कि तुमने अच्छा किया तुमने अपने दिल की सुननी चाहिए अगली को मैंने रिजेक किया शाइद इसी वज़े से तुमारी गाल्फिरंड इसमें सही बहुद करता दो कराता है तुम्हें नहीं लगता कि मैं हैंटसम महें मेरी औरा घुर्पर गराई अपनी मदर को सब कुछ बात बता देता है मदर कहती कि रमोना एक्चुल में तुम्हारे लिए केर करती होगी शायद इसी वज़े से तुमसे अपसेट है तुम्हें एक ब्रेक की जरूरत है मदर फिर हॉलिडे के लिए एंडर को कहीं पर लिख कर जाती है वहाँ पर एंडर ने चेकिन करते हो देखा तो रिसेप्शनि और इसका नाम है एनेओन श्याहम बुलाएंगे एंडर ने वहाँ के बार्ट्रेंटर से एना के बारहें पोचा बार्ट्रेणर कहता है कि यह एंडर वीडियो बनाती है उसे अप्रोच मत करना एंडर को बहुत अची लगी थी उसे इंट्रोडक्शन चाहता था बार्टें कि रात में हम बीच पर वॉक करने के लिए जा सकते हैं ये बात उसे बहुत अच्छी लगती है एंडर कहता है कि बार्टेंडर तुम्हारे वारे में कुछ बोल रहा था एना कहती कि मुझे लाइक करता था और मैंने उसे मना किया इस वजह से हमेशा कुछ न कुछ बोलता रह करता है यह दोना इंदूसरे की फैमिली इदर उदर की चीज़ों को जान लेते हैं एना ने उसे बता दिया कि मेरा एक बॉइफ्रेंड है एंडर ने कहा कि हमारी डेट बहुत ही अच्छी थी पर अभी भी खतम नहीं हुई यहां इतना अच्छा मूनलाइट है सब कुछ प हो जाते हैं सुबहां उने पर एंडरी की मदर उसे उठा कर गया थी कि आज हमें जाना है कल रात की वज़े से एंडरे बहुत ही कुछ था अपनी मदर से एना को मिलवाना चाता था पर जब रिसेप्शन पर पहुचे तो एना की जॉब ऑल्रीडी किसी और ने ले ली थी व पर एना मोना कही थी है कि मेरा एक बॉइफ्रेंड भी है वैसे भी हमारे बीच में चीजे वर्क आउट नहीं करती घर जाता है एंडरे बहुत ही अपसेट था तब उससे रमोना का मैसेज आता है उसे मिलने के लिए बुला रही थी वो रमोना को आकर देखता है तो उसके फेस पर चोट आई हुई थी उसमें और सिल्वू में फाइट हुई थी और सिल्वू ने उसे मारा हुआ था एंडर कहता है कि अब मेरी गर्फेंड है पर रमोना उसकी बात नहीं मानती क्योंकि उसके पास एना का मोबाइल नंबर भी नहीं था रमोना ने उसका मजा को और कहा कि तुम्हें कहा गर्फेंड मिलने वाली है एंडर कहता है कि तुम हमेशा इसी तरीके से मुझे चिडाती रहती हो मुझे बहुत सारी लड़कया मिल जाएगी मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है रमोना ने उसे रोकने के बहुत कुशिश की पर फिर भी वह दिया था कि एंडर ने उसे मारा तो सब लोग उसे बहुत अपसेट थे वह घर आकर एना को बहुत ही मिस करता है तो मदर ने कहा तुम्हें उसे कॉंटाइक करना चाहिए एंडर को फिर आइड आया कि शायद एना इंस्टाग्राम पर होगी पर वह वहाँ पर भी नहीं थी पर फिर भी वह होटेल में कॉल करकर एना के अडरेस ले लेता है उसने कहा कि मैं तुम्हारी सिटी में आ रहो शायद हम दोनों डेट पर चल सकते हैं एना इस बात के लिए मान जाती है ये रात में एक जगा पर डांस की लेगे एक दुसरे के करीब आगे और वही के बाथर कुझा नहीं है मेरा बॉइफरेंट रीच है और मैं उसे छोड़ नहीं सकती एंड्रो का इस बात से बहुत बुरा लगा नेक्स डे अंड्रे अपने दोस्त के साथ स्कूल में बैठा हुआ था पर सब लोग उसे आजीब सा लोग दे रहे थे कुछ लटकी आकर उनसे बात क करेगा स्कूल में उसकी एक फ्रेंड थी जिसका नाम था कार्ला उसकी सब बात सुन लेती है वो दोनों जड़ा है हो गए थे तो कार्ला उसके साथ इंटिमेट हो गई और एंड्रे कुछ कर भी नहीं पाया अखली दिन एंड्रे को उसके फ्रेंड से कौला आता है कि अब ह हैर कट बनाया वो चीम में गया अच्छे फोटोस लेकर इंस्टाग्राम पर डाली इसमें कोर के बास सब लड़कों को बहुत ही अच्छा लग रहा था तो रमोना भी उसके पास आ जाती है वो गयता है कि अभी तुम मुझे वर्ल्ड में सबसे जादा ब्यूटिफुल लग रहा है कि अफकोस में बहुत अच्छा लग रहा हूँ चलो आज रहा था मूवी देखते हैं रमोना भी इस बात के लिए मान जाती है और फिर इन दोनों ने किस किया जब भी अभी मिलते थे तो इनकी करीविया बढ़ने लग के थी एक दिन अन्रे कारला के पास आया उसे बुरा न लगे इस तरीके से ओकारला को समझा रहा था पर कारला यह एंड्रे को फ्रेंड जोन कर देती हैं एंड्रे के साथ सिल्वू ने बहुत ही पुरा बरता हो किया था तो बदला लेने के लिए सिल्वू के नाम से वो कारला को एक किप्ट भीज देता है और यह मुझे इस तरीके से ठुकरा कैसे सकते हो पूरे स्कूल में सिल्वू के रेपिटेशन खराब हो गई कारला बहुत जादा गुसा थी तूसे बहुत मारती है आज जात एंड्रे रमोना को डेट पर आने के लिए कहता है वो दोना एक पुराने लाइट हास पर जाते हैं ने कहा कि तुम मुझे प्यार करते हो सपोर्ट करते हो इस तरीके कि कभी भी उसके रिलेशनशिप नहीं थी वह अब हमेशा के लिए यही चाहती थी एंड्रे ने कहा कि चलो तुमारे घर पर चलते हैं रमोना को ज़रा डिसपोइंटेड लगा क्योंकि उसे लगता है कि हर और कोई लेट का सिर्फ एक ही जेश आता है गर जाने के बाद ही इंटिमेट होने लगे पर एंड्रे गहता है कि मैं बाकी लड़कों की तरह नहीं हूँ रमोना इस बात पर गुस्ता होकर सबर्दस्ति उसके साथ इंटिमेट हो जाती है इसके बाद इनके रिलेशनशिप बहुत अच्छे से चल रही थी पर एक दिन अच्छानक से एंड्रे को एना का मैसेज आ जाता है उसने कहा कि मैं तुम्हारी टाउन में हूँ एक घंडे में आकर मुझे पिक अप करना एंड्रे नर्वस होके रमोना से हैता है कि मुझे जाना पड़ेगा कुछ भी एक्सक् पर लेकर आता है एंड्री के मदर ने उसके सारी बच्पन की फोटो अलग-अलग स्टोरी सब कुछ आना को बताए बेचारा इस बात से बहुत इंबरस्ट हो गया था नेक्स मुमेंट पर उसे रमोना को कॉल आता है उस पर गुस्ता थी क्योंकि एंड्रे फिर से उसे मिलन के लिए आया ही नहीं एंड्रे कहता है कि मुझे कुछ काम आ गया था रमोना ने कहा कि आज रात आते वक्त मेरे फूल लेकर आना तो सब कुछ मेरा गुस्ता चला जाएगा एंड्रे कहता है कि आज रात में नहीं आ सकता मुझे मेरे कजन के साथ जाना है रमोना गुस्ता ह चाहिए या फिर एना के साथ यह सारी वाद निम्दर को बताता है मदरश बहुत किए पर फाइनलियसे कहती है कि अगर तुम रवणा से बहुत प्यार करते तो एना का खयाल भी तुम्हारे मन में नहीं आता वो डिसाइड कर लेता है कि रमोना के साथ वो ब्रेक अप कर लेगा और वो एना के पास आ किया यह दोनों आज रात इंटिमेट हो जाते हैं बीस रात में उसके घर के सामने रमोना आके उसे किस करने लग सकता रमोना कहती कि ब्लीज मेरे साथ मजाग मत करो एंडर उसकी कोई भी बात नहीं मानता तो पैचारी बहुत ही जादा अफसेट हो गई थी उसके बाद हम देखते कि बहुत सारे साल बीच चुक गया एंडर ने एक बुक लिक और इससे और रीज बन गया इतने सालों तक पैना के साथ उसकी रिलेशनशिप सकसेस्फुल रही थी उसकी साथ बहुत ही खुश था बहुत सालों बाद आज उसका फ्रेंड उसे मिलने के लिए आ रहा था उसके पास वो चला जाता है सारे लोग उसका ओटोग्राफ ले रहे थे तब भी रमोना उसकी पास आके उसने एक बहुत ही successful businessman के साथ engaged हो चलो में तुम्हें घर छोड़ देती हो उस businessman के साथ उसकी relationship कितने परफेक्ट है इसके बारे में उसे बता रही थी पर एंड्रे एना को message कर रहा था इस बात से रमोना बहुत गुस्सा होगे उल्टी सुल्टी गाड़ी चलाने लग जाती है तो एं ultimate होने लगे और उसे stop नहीं कर पाया एंड्रे को बहुत ही ज़्यादा गिल्टी लगा वो अपने फ्रेंड के पास आकर उसे सब कुछ situation बता देता है वो कहता कि क्या मुझे ये सब बात एना को बता दीने चाहिए फ्रेंड ने कहा कि एक बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ था मै रमोना का मैसेज आता है और उसने कहा कि मैंने अना को सब कुछ बता दिया अगर तुम मेरे साथ खुश नहीं तो किसी और के साथ भी मैं तुम्हें खुश रहने नहीं दे सकती एंड्रे बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो गया अचानक से उसके खुट की आवाज सुनाई देने लगती है यह आवाज उसे अपने फ्यूचर से आ रही थी फ्यूचर के अंड्रे ने कहा कि तुम्हारी स्टोरी की इस तरीके से एंडिंग नहीं हो सकती हम पास्ट में जा सकते हैं और सब कुछ ठीक कर सकते हैं और रिष्ट करता है कि शायद उसने कभी भी रमोना का पर उसक्या ही नहीं होता वो फिर डारेक्टले अपने स्कूल की दिनों में पहुच गया सिल्वू जब कह रहा था कि जा कर तुम्हें रमोना से बात करनी चाहिए तभी उसे पंच कर देता है अब इसके बाद एना की साथ उसकी रिलेशन्शिप को कोई भी तोड़ नहीं सब कुछ परफेक्ट होगा इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको यह अटपटी मूवी अच्छी लगी तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा यह बहुत सारे मूवी लेकर आत रहतो तो प्लीजी चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल न सब्सक्राइब के साथ तुम्तिक लिए थैंक्यू और आप अपनाव का ख्याल रखिया